जय हिंद, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Amrit Academy पे। हम लोग CTET Paper 2 के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे। आज अपना उसी सीरीज़ का दसवां दिन है। आज की इस वीडियो में हम लोग जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है उनको सॉल्व करेंगे, ठीक है। और आज काफ़ी अच्छे अच्छे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम लोगों ने ले रखा है, ठीक है। जैसा आपके सामने देखिए पहला क्वेश्चन है, कह रहे राइजोबियम जीवाणु प्रायः चने, मटर, मूंग, बीन और अन्य फलियों की जड़ों में पाया जाता है, ठीक है। तो जीवाणु का पौधों पौधे संबंध कहलाता है। तो जीवाणु जो राइजोबियम है उसका पौधों के साथ क्या संबंध कहलाता है वो पूछ रहा है, ठीक है ना। देखिए जो जो राइजोबियम होता है वो क्या करता है, नाइट, नाइट्रोजन जो अर्थ में होता है उसे क्या करता है, पौधों की जड़ों में, ये पौधों की जड़ों की गांठों में पाया जाता है और वो उन्हें प्रोवाइड कराता है, ठीक है। तो इनका जो संबंध होता है एक दूसरे के लिए फ़ायदेमंद होते हैं, ठीक है। राइजोबियम का अपना फ़ायदा होता है, पौधे की जड़ों का अपना फ़ायदा होता है नाइट्रोजन के लिए। तो ऐसे रिलेशन को बोला जाता है सहजीविता, सहजीवी संबंध, जो कि ए ऑप्शन पे दे रखा है। ए ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। तो पहले 61 का क्वेश्चन का करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ए ऑप्शन हो जाएगा। अब आ जाते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। 62 क्वेश्चन जो दे रखा है इसमें देखिए, इसमें क्या कह रहा है, प्राणी जहां रहते हैं वह जीवित रहने के लिए अपने, ठीक है एक सेकंड, अपने आप को अनुकूलित कर लेते हैं। स्तंभ ए में प्राणियों की सूची और स्तंभ दो में प्राणियों के अनुकूलन की सूची दी गई है, ठीक है। ये देखिए दो कॉलम्स दिए गए हैं जिसमें एक में तो प्राणियों की बात की गई है, ठीक है, <clears throat> कि कौन कौन से प्राणी हैं और वो कहाँ रहते हैं उनकी बात करी गई है, ठीक है। सबसे पहला प्राणी का नाम इन्होंने जो लिया है वो ध्रुवी भालू या पोलर बियर जो होते हैं, ध्रुवी भालू। तो देखिए ध्रुवी भालू जो होते हैं, अब इनके संवेदी अंग कैसे हो जाएंगे उसके बारे में चर्चा कह रहे हैं, ठीक है ना। तो देखिए ध्रुवी भालू क्या होते हैं कि ध्रुवी प्रदेशों में पाए जाते हैं, वहाँ वहाँ पे बहुत ज़्यादा बर्फ़ होती है, तो उनके जो पंजे होते हैं वो ना थोड़े नुकीले होते हैं बर्फ़ पे चलने के लिए, ठीक है ना। तो उससे हम मिलान कर पाएंगे। इधर देखिए संवेदी अंग में क्या क्या दिया है, संवेदनशील श्रवण नहीं, रूपांतरित दांत ये भी नहीं है, चिपकती हुई गद्दी ये भी नहीं है। कह रहे देखो लंबे गोलाकार और नुकीले पंजे होते हैं इनके, क्या होते हैं, लंबे गोलाकार और नुकीले पंजे होते हैं, किसके, ध्रुवी भालुओं के। तो ये आपका ए ऑप्शन जो है मिल जाएगा किसके साथ, चार के साथ। तो ऑप्शन में देखिए ए चार के साथ कहाँ है, ए एक के साथ मिलाया है तो ये ऑप्शन आपका कट गया, यहाँ पे ए चार के साथ मिलाया हुआ है, यहाँ पे ए तीन के साथ ये भी कट गया, बी एक सॉरी डी में ए को दो के साथ ये भी आपका ऑप्शन कट जाता है, ठीक है। तो आप ये समझ गए होंगे ध्रुवी भालू अनुकूलन प्रदेश में, उस प्रदेश में रहने के लिए क्या करते हैं, उनके पंजे गोलाकार और नुकीले पंजे हो जाते हैं, ठीक है। उसी तरह से देखिए लाल आंख का मेंढक जो होता है इसका जो मिलान हो जाएगा आपका थ्री के साथ हो जाता है, पाद पाद पर चिपकती हुई गद्दी, तो यहाँ पे ये मिल जाएगा। वैसे देखिए शेर जो होता है वो थोड़ा सेंसिटिव होता है, आवाज़ को सुन करके शिकार पकड़ता है, ठीक है ना। तो ये आपका चला जाता है किसमें, संवेदी, एक सेकेंड, हाँ ये रहा, संवेदनशील श्रवण में इसका मिलाप हो जाएगा, ठीक है। वैसे तो आपका आंसर हो गया है सेकंड वाला। और हाथी का जो होता है वो क्या करता है, रूपांतरित दांत होते हैं इनके। तो ये क्वेश्चन आपका सॉल्व हो गया। अब आ जाते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, इसमें कह रहा है निम्नलिखित में से कौन एक लिंगी पुष्प का उदाहरण है। तो एक लिंगी पुष्प के उदाहरण की बात करी गई है, तो देखिए एक लिंगी पुष्प कैसे होते हैं, वो वो पौधे होते हैं जिनका स्त्री केसर और पुंकेसर जो होता है दोनों एक में नहीं पाया जाता है, ठीक है, सॉरी अलग अलग होता है, ये एक लिंगी होते हैं, ठीक है। जो स्त्री केसर और पुरुष जो पुंकेसर है वो अलग अलग होता है, उसे बोला जाता है एक लिंगी पौधा। तो जो एक लिंगी के उदाहरण होते हैं, एक तो आ जाता है आपका पपीता, उसके बाद आ जाता है कोकोनट जिसको नारियल, ये सब क्या है एक लिंगी पौधे होते हैं। और बाकी ये सरसों, गुलाब, ये सारे क्या है द्विलिंगी में आते हैं अपने। तो इस 63 का क्वेश्चन नंबर सी जो, सॉरी इसका जो ऑप्शन नंबर सी है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा बीज, निम्नलिखित में से कौन सा बीज प्रायः वायु द्वारा छितराया नहीं जाता है, मतलब डिस्पर्स नहीं किया जाता। ये देखिए बीजों का आप लोगों ने देखा होगा कैसे अंकुरण होता है, ये एक एक स्थान से दूसरे स्थान कई तरीके से भेजे जाते हैं। तो देखिए क्या कहते हैं कि <clears throat> कीड़े मकोड़ों द्वारा, वायु द्वारा, पानी द्वारा, इस तरह से कई तरीके से फैलाए जाते हैं। तो इसमें से पूछ रहा है कौन सा बीज प्रायः वायु द्वारा छितराया नहीं जाता, जिस जो कि वायु की हेल्प से नहीं यहाँ से वहाँ डिस्ट्रीब्यूट होता है, वो कौन सा है। तो वो आपका आंसर हो जाता है सूर्यमुखी, सनफ्लावर, ठीक है ना। तो सनफ्लावर जो है वायु के माध्यम से ना जा करके बड़े बड़े कीटों के माध्यम से एक जगह से दूसरी जगह जाता है, ठीक है। तो ये आप लोग याद रखेंगे, इसका आंसर क्या हो जाएगा, सनफ्लावर। ये सारे क्वेश्चन आपके अभी जो 2023 में पेपर हुआ था जनवरी में उसके हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं, 65 में देखते हैं क्या कह रहा है। देखिए इसमें कह रहा है मानव कंठ, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका काफी। कह रहा है मानव कंठ के विषय में निम्नलिखित में से कौन से अभिकथन सत्य है, ठीक है। मानव कंठ जो होता है हमारा उसके बारे में कुछ कथन है, कौन से सत्य हैं और कौन से असत्य हैं वो पूछा है। देखिए पहला अभिकथन क्या कह रहा है, कंठ में श्वास नली खाद्य नली के सन्निकट सन्निकर होती है। जो कंठ होता है उसमें श्वास नली जो होता है वो खाद्य नली, देखिए खाने वाली नली और सांस लेने वाली दोनों आपस बहुत पास पास होते हैं, तो ये अभिकथन एस वन जो है करेक्ट दे रखा है।
अगला एस टू क्या कह रहा है, कंठ में एक पल्ले जैसा वाल्व उपस्थित होता है। बिल्कुल, कंठ में यहाँ पे देखेंगे ना एक जुड़ाव होता है, वाल्व होता है। तो जब सांस लेते हैं तो सांस नली खुल जाती है और जब हम भोजन करते हैं तो भोजन वाली खुल जाती है। एक इस तरह से, जैसे ये अगर दो नली आई हुई है ना, यहाँ से यहाँ से भोजन वाली यहाँ जाती है, यहाँ से एक ही नली आई, यहाँ से दो नली में टूटती है, ठीक है, इस तरह से कुछ है। तो यहाँ पे एक कपाट लगा होता है, ठीक है। तो एक बार जब भोजन हम लेते हैं तो इधर वाला खुलता है और सांस लेते हैं तो इधर वाला। तो ये वही पूछ रहे हैं, एक पल्ले जैसा वाल्व होता है, तो ये भी बिल्कुल कथन आपका क्या दे रखा है, सही दे रखा है। अगला तीसरा कथन क्या कह रहा है, वायु एवं भोजन कंठ में एक ही रास्ता साझा करता है। नहीं, वायु वाला रास्ता अलग होता है, भोजन वाला रास्ता अलग होता है, ठीक है। तो ये दोनों अलग अलग चीज़ें होती हैं, तो एक ही नहीं करते हैं, तो ये वाला आपका कथन गलत हो जाता है। तो स्टेटमेंट तीन क्या है, ये रॉन्ग हो जाता है और दो ऊपर वाले सही हो गए। चौथा स्टेटमेंट देखते हैं क्या कह रहा है, कह रहा है कभी कभी भोजन के कण श्वास नली में प्रवेश कर जाते हैं जिसकी जिससे हिचकी आ जाती है। बिल्कुल, तो ये देखिए फोर्थ वाला भी बिल्कुल करेक्ट है। क्या होता है, ये जो यहाँ पे वाल्व लगा होता है ना, वो माइंड हमारा कंट्रोल करता है। कभी-कभी हम खाते वक्त कुछ सोचते हैं या ध्यान हमारा कहीं और चला जाता है तो खाना हमारा श्वास नली में चला जाता है, जिसकी वजह से हमें बहुत तेज़ी से हिचकी आने लगती है। फिर हम पानी डाल पानी पीते हैं तो वो सही हो जाता है। ये वाल्व खुलता नहीं, वाल्व का कंट्रोल हमारे माइंड से होता है। जब हमारा माइंड कहीं और बिजी रहता है और हम उस टाइम खाना खा रहे होते हैं तो क्या होता है, ये घटना हो जाती है और श्वास नली में जा, भोजन जाने की वजह से क्या होता है, यहाँ पे दिक्कत आने लग जाती है, हिचकी की स्थिति बन जाती है, ठीक है। तो देखिए केवल एक कथन थर्ड वाला गलत है, बाकी सारे सही हैं। तो ये ऑप्शन चेक कीजिए, S one, S two, S four तीनों सही हैं और केवल एस थ्री असत्य है। तो ये देखिए सी ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन बन जाता है, ठीक है। अब आ जाते हैं हम लोग अपने अगले क्वेश्चन पे। देखिए ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको कहीं ना कहीं देखने को जरूर मिलेगा। इसमें कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा प्रवाह आलेख मानवों में रुधिर के प्रवाह का सही क्रम को दर्शाता है, ब्लड फ्लो शरीर में कैसे होता है वो बताता है। तो देखिए सबसे पहले एक चीज याद रखो, लंग्स मतलब फेफड़े से पल्मोनरी सिरा में जाता है, मतलब फुफ्फुस सिरा, पल्मोनरी वेंस बोलते हैं। तो ये पहला स्टेप तो आप याद ही रखोगे, कहाँ जाता है, लंग्स से पल्मोनरी सिरा में, वेंस में जाता है। देखिए इसमें लंग्स से पल्मोनरी आर्टरी में भेज दिया, मतलब कि फुफ्फुस धमनी में भेज दिया, तो ये तो गलत हो गया। यहाँ पे क्या किया है, लंग से सीधा फुफ्फुस धमनी में, ये भी गलत हो गया, क्योंकि लंग से आपका कहाँ जाता है, फुफ्फुस सिरा में जाता है, ठीक है ना। उसके बाद फिर देखिए यहाँ पे क्या दे रखा है, इसमें भी देखिए पल्मोनरी सिरा में भेज, सॉरी फुफ्फुस सिरा में भेज रखा है, फुफ्फुस से ये भी इसी के जैसा है। अब लेकिन उसके बाद कहाँ जाता है, फिर हार्ट में जाता है। फुफ्फुस सिरा, फुफ्फुस से मतलब हार्ट, ये जो लंग्स होता है, लंग्स से किस में जाता है, फुफ्फुस सिरा में। फुफ्फुस सिरा से कहाँ जाता है, हृदय में। हृदय से उसके बाद शुद्ध रक्त कहाँ जाता है, धमनियों के हेल्प से पूरे शरीर में जाता है। फिर उसके बाद सिराओं में, फिर हृदय में, फिर वापस फुफ्फुस धमनी में। इस तरह से ब्लड फ्लो करता रहता है। रक्त परिसंचरण पूरा चैप्टर हमने पढ़ा रखा है, वहाँ पे बहुत अच्छे से मैंने एक्सप्लेन किया हुआ कैसे कैसे ब्लड कौन से कब फ्लो करता है, कौन अशुद्ध रक्त ले जाता है, कौन शुद्ध रक्त ले जाता है। आप लोग वो वीडियो भी जा करके देख सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का अपना जो करेक्ट आंसर हो जाता है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन को हम लोग देख लेते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन दे रखा है। इसमें क्या कह रहा है, कह रहा है मानव शरीर के निम्नलिखित में से प्रक्रिया से डायलिसिस का प्रमुख जुड़ाव है। तो डायलिसिस जो है वो किस आ, काम, काम से जुड़ा हुआ है? क्या पहला कह रहा है परिसंचरण से, उत्सर्जन से, जनन से, श्रवण से। तो ये जो डायलिसिस जुड़ा होता है वो इमिशन मतलब कि उत्सर्जन से जुड़ा होता है। अब उत्सर्जन क्या होता है, जब हम भोजन वगैरह करते हैं तो हमारे शरीर में जो अपशिष्ट पदार्थ जैसे अमोनिया हो गया, अमोनियम का ऑक्साइड हो गया, इस तरह के जो चीज़ें बनती हैं जो पाचन के बाद बचती हैं, उन्हें शरीर से बाहर निकाला जाता है। इस प्रोसेस को उत्सर्जन कहा जाता है। ठीक है, तो जो डायलिसिस होता है वो इसी प्रोसेस से जुड़ा होता है। अब डायलिसिस में क्या होता है, डायलिसिस में ये होता है, सॉरी एक सेकंड मैं बताता हूँ कि डायलिसिस, हाँ डायलिसिस में अर्धपरागम्य झिल्ली में जो द्रव होते हैं उसके बाद उनका जो छनने की क्रिया होती है, ये सारे प्रोसेस हमारे डायलिसिस में आते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन पूछा है हमसे कि डायलिसिस का संबंध किससे है, तो आप किससे बता दोगे, उत्सर्जन से है। ठीक है, तो 67 का करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाता है। अब हम लोग अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं अपने। देखिए 68 ये वाले क्वेश्चन में क्या कह रहा है, देखिए कह रहा है मानवों में ध्वनि कंपन, अच्छा ठीक है, मानवों में ध्वनि कंपन ए पैदा करता है और कंपन को बी में भेजता है, ठीक है, और वह संकेत सी, अच्छा वहां से संकेत सी पर चला जाता है, तो ए बी सी का क्रम क्या है। देखिए मैंने, आप लोग प्लेलिस्ट जाके देखेंगे चैप्टर जिसमें हमने पढ़ाया है उसमें मैंने कान की संरचना बताई है। तो उसमें क्या होता है, सबसे पहले जो ध्वनि टकराती है ईयर ड्रम में, ईयर ड्रम में टकराने के बाद यहाँ से ध्वनि उत्पन्न होती है, तो ठीक है, उसके बाद हम ये ध्वनि उत्पन्न होकर के इनर ड्रम मतलब अं, अंतरपटह में चली जाती है, ठीक है ना, क्या था, इनर ईयर में चली जाती है, इनर ईयर में चली जाती है। उसके बाद कहाँ जाता है, ये ब्रेन में जाता है, ब्रेन। अब देखो जैसे यहाँ पे ध्वनि कोई आई, यहाँ टकराई, यहाँ से क्या हुआ, कंपन उत्पन्न हुआ, वो कंपन हमारे इनर कान में चला जाता है, इनर ईयर में चला जाता है, और इनर ईयर के बाद यहाँ से मैसेज चला जाता है ब्रेन को कि हाँ, तो ब्रेन समझ जाता है कि कोई चीज़, कुछ आवाज़, कुछ टकराया है जिससे ध्वनि उत्पन्न होती है। वो मैंने ईयर वाले चैप्टर में पूरा डिटेल में पढ़ा रखा है। तो फिलहाल हमारा जो ए हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ईयर ड्रम, और बी हमारा क्या हो जाएगा, इनर ईयर, और सी हमारा क्या हो जाएगा, ब्रेन हो जाएगा। तो ये ऑप्शन ढूंढ लीजिए आप, inner drum, inner ear, sorry ear, sorry inner ear बोल रहा हूं मैं, ईयर ड्रम, ईयर ड्रम हो गया, इनर ईयर हो गया, ब्रेन हो गया। तो बी ऑप्शन आपका बिल्कुल ही करेक्ट हो जाता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अदर एग्जामों में भी बहुत बार यहाँ से क्वेश्चन बनता है। इसमें देखिए पोषक तत्व दे रखा है और अभाव में क्या इससे रोग होते हैं, बीमारी होती है, उसकी बात कर रखी है। देखिए आयरन की कमी से कौन सा रोग होता है, तो आयरन की कमी से एनीमिया, जिसको कि रक्त अल्पता कहा जाता है, वो रोग होता है। तो ये चार से मिल जाएगा, ठीक है। और विटामिन बी वन की कमी से जो रोग होता है वो होता है बेरी बेरी, ये चला जाएगा आपका वन पे। विटामिन सी की कमी से क्या रोग होता है, स्कर्वी होता है, ये टू पे चला जाएगा। और आयोडीन की कमी से घेंघा रोग होता है या गोइटर जिसको बोलते हैं, ये आप लोगों को तो पता होगा, ठीक है, ये हो गया। तो देख लीजिए ए आपका मिलना चाहिए चार से, कहाँ पे है ए, चार से दो जगह पे है, तो ये दो ऑप्शन तो कट ही गए। अब बी एक से मिलना चाहिए, बी किससे मिलना चाहिए, बी जो मिला है एक से, तो बी एक से केवल सी ऑप्शन में है, ठीक है ना। तो सी ऑप्शन बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आई होप क्वेश्चन आप लोगों को पसंद आ रहे होंगे। तो अब आ जाते हैं अपने अगले क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन में देखिए क्या कह रहा है, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा विकल्प रेशम के उत्पादन से जुड़ा हुआ है। तो देखिए रेशम के उत्पादन को बोला क्या जाता है, सेरीकल्चर बोला जाता है। कई बार क्वेश्चन यहाँ से डायरेक्ट पूछा जाता है, रेशम के उत्पादन को क्या बोलते हैं, तो क्या बताएंगे आप लोग, सेरीकल्चर बोला जाता है, ठीक है। तो रेशम के उत्पादन से, उत्पादन से जुड़ा है, तो पहले कह रहे रेशम कीट पालन और वनवर्धन, वनवर्धन से कोई रिलेशन नहीं होता है। अगला कह रहा है रेशम कीट पालन और सहतूत कृषि, बिल्कुल, तो इन्हें जो रेशम के जो कीड़े होते हैं इन्हें सहतूत के पौधे पे, वृक्ष पे पाला जाता है, तो ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये याद आप रखोगे कि ये सेरीकल्चर इन्हें बोला जाता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या सेरीकल्चर और मधुमक्खी पालन ये भी गलत हो जाता है, आगे ये सारे क्वेश्चन गलत दे रखे हैं, ठीक है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, बी ऑप्शन हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अच्छा, ये देखिए बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, ऐसे भी क्वेश्चन कई बार आ जाते हैं। इसमें कह रहा है संजना ने मृदा की अंतःस्रवण दर ज्ञात करने के लिए एक प्रयोग किया। उस, उसने पाया कि मृदा के नमूने में 400 मिली जल के अंतःस्रावण को 20 मिनट लगे। तो अंतःस्रावण की दर पूछा है। तो देखिए अंतःस्रावण की जो दर होती है, अंतःस्रावण दर ये बराबर होता है आपका किसका, नमूने की मात्रा, नमूने की मात्रा डिवाइडेड बाई ये होता है समय, कितने समय में जल गया है, ठीक है ना। तो अब देखिए इन्होंने कितने, कितना नमूना लिया था, 400 ml जल लिया था, तो ये 400 हो जाएगा आपका, और ये डिवाइड हो जाएगा किससे, टाइम कितना लगा था श्रवण करने में, 20 मिनट का, तो 20 से इसे आप डिवाइड कर दीजिए, जो 0 से 0 गया तो 2 से 20 को 40 को काटा तो 20 कितना आ जाएगा मिली पर सेकेंड, या 20 M L, sorry M L, 20 M L पर सेकेंड हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये आप देखिए कहाँ पे दे रखा है, ये सी ऑप्शन में दे रखा है, सी ऑप्शन बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, कोशिश कीजिए कि आप खुद से इन्हें सॉल्व कर पाएं। इसमें कह रहा है निम्नलिखित में से क्या एक रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है, कौन सा है जो केमिकल चेंजेस का उदाहरण नहीं है। तो देखिए रासायनिक परिवर्तन, भौतिक परिवर्तन बार बार पूछे जा रहे हैं, हम जितने भी टेस्ट कर रहे हैं सब में आ रहे हैं इनके क्वेश्चन, ठीक है। तो देखिए रासायनिक परिवर्तन में कोई ना कोई नया पदार्थ बन जाता है और भौतिक परिवर्तन में वही पदार्थ रह जाता है, ठीक। पहला कह रहे हैं फ्रेगमेंटेशन, किण्वन, तो किण्वन भी एक रासायनिक परिवर्तन होता है, इसके बाद वापस नहीं आता है, ठीक है, तो ये ऑप्शन नहीं होगा आपका। अच्छा पहले यहाँ पे हमारे शरीर में भोजन का पचना, भोजन का पचना भी रासायनिक है, तो ये भी आंसर नहीं होगा क्योंकि इसने नहीं पूछा है। आगे कह रहे प्रकाश संश्लेषण, जो फोटोसिंथेसिस होता है ये भी क्या होता है, एक प्रोसेस होता है केमिकल चेंजेस का, तो ये भी आपका आंसर नहीं होगा। अगला फोर्थ क्रिस्टलीकरण, क्रिस्टलाइजेशन जो होता है ये एक भौतिक परिवर्तन होता है ना कि रासायनिक, तो यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ओनली डी, तो डी ऑप्शन पे दे रखा है, यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। देखो क्रिस्टलीकरण क्या होता है वो मैं बता देता हूँ, ठोस पदार्थों का एक एक करके जुड़ना, तो स्ट्रक्चर केवल चेंज हुआ है इसमें, इसमें कोई नया पदार्थ नहीं बना है, तो ये क्रिस्टलाइजेशन जो आपका हो जाएगा क्या हो जाएगा, फिजिकल चेंजेस की बात कर रहा है। आ जाते हैं अपने अगले क्वेश्चंस पे। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है हमसे, उदासीनीकरण अभिक्रिया, ठीक है, के लिए निम्नलिखित में से क्या गलत है। तो देखिए उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या होता है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, इसमें क्या होता है जब एसिड और बेस, देखिए यहाँ मैं बता देता हूँ, एसिड प्लस बेस आपस में रिएक्शन करके सॉल्ट प्लस जल बनाते हैं, ठीक है ना, H2O। तो इस रिएक्शन को ही क्या बोलते हैं आप लोग, इसे ही हम लोग बोलते हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, या फिर हिंदी में इसको बोला जाता है उदासीनीकरण अभिक्रिया, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। अब देखिए इसमें पूछ रहा है क्या चारों ऑप्शन में से क्या गलत है, ठीक है, हाँ गलत ही पूछा नहीं, हाँ गलत पूछा, तो ये क्वेश्चन ध्यान से पढ़ा करो। कह रहा है यह एक अम्ल और एक क्षार के बीच की अभिक्रिया है, ये तो सही बात है, तो ये ऑप्शन में नहीं आएगा क्योंकि अम्ल और क्षार की ही अभिक्रिया होती है न्यूट्रलाइजेशन। अगला कह रहा है इस अभिक्रिया में एक नया पदार्थ लवण बनता है, बिल्कुल सॉल्ट बनता है, तो ये भी है, तो ये भी आंसर नहीं होगा आपका। तीसरा कह रहा है निर्मित लवण प्रकृति में केवल, केवल अम्लीय अथवा क्षारीय होता है, नहीं, उदासीन भी होते हैं या केवल अम्लीय क्षारीय, ये केवल वर्ड लगने की वजह से ये बिल्कुल गलत हो जाता है, तो इसने गलत ही पूछा, तो ये आपका आंसर बनेगा। अगला क्या कह रहा है, अभिक्रिया में ऊष्मा सर्वदा, सर्वदा अवशोषित होती है, तो ये भी जरूरी नहीं है कि हमेशा ऊष्मा अवशोषित ही हो, तो ये भी गलत है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। तो वो ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए जिसके आंसर सी और डी दिए हों। तो देखिए सी और डी चौथे ऑप्शन में दे रखा है, तो यही आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को नॉर्मलाइजेशन रिएक्शन समझ में आ गया होगा। तो ये आज का अपना अंतिम क्वेश्चन था। आई होप आप लोगों को क्वेश्चंस अच्छे से पसंद आ रहे होंगे, और अगर पसंद आ रहे होंगे तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह से अब जैसे ही ये हमारा ख़त्म हो जाता है सीरीज 2023 के लास्ट एग्जाम तक के, जो अभी जनवरी में हुआ था, उसके बाद हम लोग मैथ के 15 से 20-20 क्वेश्चन लेकर के अपनी सीरीज को आगे करेंगे। सारे क्वेश्चन को विद कॉन्सेप्ट सॉल्व करके आप लोगों को दिखाऊंगा, ठीक है ना। तो आज की क्लास को हम लोग यहीं तक रखते हैं, फिर मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye, take care.